हाँ जी बेटा तो कॉस्ट के RTP को और अग्गे बढ़ाते हैं अब आजी कोश्चन नमबर तीन ये पहले भी आयो पेपर में है और हमने ओवरेट की इसाइनमेंट में इसे बड़े अच्छे से कवर कर रखा पर कोश्चन अच्छा है जैसे कोई बंदा है जिसने पहले ना किया हो उसको दिक्कत काफी जाँ दे सकता ही है तो मैं अज़े सारे जो अच्छे वाले पॉइंट हैं वो डिटेल में रख दूँगा आपके सामने देखिए जी शुरू कीजिए यू आर गिवन दी फॉली इंफो फ्री मशीन्स फॉर दी मैनिफेक्ट्रिं डिपार्ट्मट अफ एक्स लिमिटेड प्रिलिम्री एस्टिमेट ऑफ दी एक्स्पेंस पारिण जब भी यह वर्ड लग गया प्रिलिम्री एस्टिमेट पहले कि शुरुवात में लगाया गया अंदाजा जैसना कोई बुरा हो जाता है कुछ दुर्गटना हो जाती है तब भी कही बलाता है शुरुवाती आंकड़े बता रहे हैं समझे कि नहीं प्रिलिम्री एस्टिमेट आपने शुरू में एक अंदाजा लगाया अब इसका हमारी पढ़ाई में क्या रेल्वनस है वो समझे सर यहां कोई ना कोई खर्चा पक्का चेंज हो गई होगा मल यह प्रिलिम्री एस्टिमेट है तो आगे वो कुछ ना कुछ बताएगा बताएगा कि यह वले खर्चे में ऐसे कर दो एप प्रिसिशन तीनों मशीनों में बांटी हुई है स्पेर पार्ट्स पावर पावर कंबाइंड बांट लेंगे इंफर्मिशन आजेगी कंजीमेबल स्टोर्स बांटे हुए इंशोरंस और मशीनरी, इंडिरेक्ट लेबर, बिल्डिंग मेंटेनेस एक्स्पेंस इंटरस्ट नॉर्मली हम इगनोर करते हैं मंतली चार्जिस फॉर रेंट एंड रेट्स सेलरी और फोर मैन पर मन्त सेलरी और अटेंड पर मन्त फॉर मैन एंड अटेंडनेंट कंट्रोल आल थ्री मशीन एंड स्पेंड इक्वल टाइम उन देम तो डिवाइड बै तीन कर देना इनके खर्चे को फॉलिंग एडिशन इंफर्मेशन इस अवेलबल लेबर आर अवेलबल है मशीन वाइस ratio of kilowatt rating kilowatt rating बहुत important sir power का expense बाढ़ने में काफी अच्छा बेस बाना जाता floor space area related खर्चे जैसे rent रोंट वेरा बाढ़ने काम आएगा sir जैसा पिछला कुश्चन था लेबर का उसमें भी आर्ज में थोड़ा सा point था कि आर्ज कैसे निकालने यहां तो चलो ultimately एक गलती है यहां गलती नहीं है पर इसमें भी आर्ज निकालने में अच्छा point है जब यह paper में लगा था तब भी यहीं बच्चे फसे there are 12 holidays beside sunday in the year of which two are on Saturday कि तो sunday के इलावा 12 चुटी है मैं संड़े को चुटी है ही है पर कोई दिन ते और की पर सेचेडे को भी आयाता है तो दो जो चुटी है बारा में से वो सेचेडे को है अब manufacturing department work 8 hours in a day सेचेडे half day मैं लिए सेचेडे जो working है जिसमें दो चुटी है भी है कही पर उस सेचेडे का वैसे जो वर्किंग है ना वो थोड़ा ही है कितना है चार घंटे मशीन 90% कवेस्टी पर काम कर रहे है 2% reasonable है breakdown के लिए मानना अभी आपको कि सर आपको preliminary estimate का effect तो है नहीं सर आने लगा You are required to calculate pre-determined machine r rate for above machine after taking into account the following factors 15% increase spare parts में 25% increase consumption of spare parts for B और C only 15% increase है price of spare parts जो कीमते हैं वो 15% बढ़ी है और quantity भी भढ़ रही है सभी machineों के लिए consumption नहीं बढ़ रही है किसमें बढ़ रही है B और C में 20% increase general wage rate में भी है general increase है wage rate में सर इस सारा question हो जाएगा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सबसे important है इसमें Rs पे clarity बनना कभी-कभी ये question बच्चे ये भी कहा जाते थे class में कि सर ये न वैसे primary secondary वाला sum दिखता है actually ये machine hour rate का sum है बेटा machine hour rate के sum की तरह ही करना तो machine hour rate के sum में standing charges और फिर machine expenses अलग-लग कर दिये जाते हैं आपको अच्छे से बतागा ठीक है सर मैं इसमें अब आपको बताने लगा हूँ Rs का चक्कर कैसे सुल जाया जाए और सर इसका भी calculation खो दोनाते है Rs का ऐसे बात नहीं बनेगी institute वाले note से 365 days ऐसा paper में करने से पहले आप ये जरूर देख ले ना कि उसमें कहीं 360 के assumption तो नहीं है नहीं है सर सर अब इसको थोड़ा सा सजा लो एक तो हम जिसे कहते हैं न weekdays Monday to Friday ये हमारे weekdays होते हैं फिर हमारा Saturday आता है फिर हमारा Sunday आता है weekend कहा देते हैं जिने इस तरह मनाते हैं सर हम 52 Saturday मान रहे हैं साल में 52 ही Sunday मान रहे है probability का एक question आपको याद आ रहा होगा कि there are 53 वो आपने करना हो आपकी मर्जी है 53 वाली बात ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा है इदा मतलब जो weekdays हैं Monday to Friday वो 261 है देखो न मैंने 140 इसमें से माइनिस कर दिया अब यहां उन्हें चुटियां holidays सर दिखे Sunday off रहेगा Sunday working नहीं रहेगा 12 चुटियां हो रहा है बेटा 12 चुटियां हो रहा है पड़ो ज़र there are 12 holidays besides Sunday in the year or which two are on such a day 12 में से 2 such a day को है yellow 10 यहां है दा मतलब 251 days 50 days बोलो भी बात clear? हाजी सर बिल्कुल clear 251 days यह आपके week days में है और जो आपका Saturday है वो 50 working होंगे अब सर maximum hours अगर दिखा जाए 251 को तो आप multiply कर सकते हो 8 गंटे से ठीक है सर 50 जो Saturday है वो आपको पता half day है तो यह 200 गंटे यहां आ रहे 251 into 8 करते तो 2008 हर है प्लस 200 208 गंटे मेरे पास टूटल बन रहे हैं पर यह मैं effective hours anticipated hours कुछ भी नहीं कहूंगा ऐसा सर देखो point और भी है सिरफ इतना ही point नहीं था point इसके बाद भी है लिखा हुआ है सारी machine ने 90% capacity पे काम करेंगी और 2% reasonable है breakdown के लिए भी मानना कि खराब भी भी आ सकती है उसो इसे machine रुख जाती है उसे breakdown कहते हैं ठीक है सर अब इसका institute ने कैसे किया institute ने भी ठीक समझाया अब किसी ने अगर इससे भी समझ ना होगो तो उससे समझ तो आई जाता होगा इसतने कोई दिक्कत वाली बात नहीं है देखो institute भी महारी तरह 208 घंटे पे पहुंच चुका यह आप देख सकते हैं हम भी 208 घंटे पे हैं आगे अब दो step होने हैं एक तो 90% की adjustment की 90% कवेस्टी पे लाना है फिर जब 90% कवेस्टी पे आ जाओगे फिर उसमें से 2% माइनस करना हो यह हम खुद करते हैं सर इसका 90% करो सर याता 90% करके 1987.2 90% कवेस्टी पे इतने आर सिखते इसमें 2% breakdown में वेस्टे जाजेगी तो इसका 2% करो सर याता 39.74 तो उसको मान लो मैंने 39.74 यह as it is लिख दिया इसको इसमें से माइनस किया यह आर सिखते जी 1947.456 ऐसा कुछ इंची चूट क्या कर रहा है वो भी आप देख लिजे 1947 1947 1947.456 है इंची चूट के पास है 1947.46 इसको round off कर लिया आगे की तरफ round off कर लिया पीछे भी कर सकते थे 1947 would have been better mathematically भी और जब costing ही कर नहीं है तो आर्ज आप पीछे की तरफ राउंड off करो तांकि cost बढ़के है तांकि proper recovery हो सके चलो कोई नहीं बैसने वाली नहीं है बात अगलोंने आगे round off कर दिया कोई बात नहीं सर मेन पंगा सिर्फ इस question में आर्ज का अगर आपको आर्ज निकालने आगे हैं आप अपना note down कर लीजे पूरा अपनी copy पर बना लीजे तो आप काफी safe है हमने पूरा एन खुल के 305 दिन को 52, 52 Sunday, Saturday फिर weekdays में break कर दिया फिर उसने का आप 12 चुटियां होंगी Sunday के लावा Sunday पूरे off रहेंगे 12 चुटियां Sunday के लावा उसमें से कोई 2 चुटियां Saturday को आ जाएंगी 2 Saturday off होगे 10 weekdays off होगे maximum hours आगे इतने 90% capacity पे लिए 90% capacity में से 2% breakdown उटा दिया तो यह सबसे main point था अब सर बाकी तो फॉर्मलेटियां है spare parts वाला note जुरूर समझा देता हूँ जैसे मैंने आपको starting में ही कहा था कि भाई यह यह यहाँ एक word यूज़ कर रहे हैं कि यह preliminary estimates है और जब भी किसी चीज़ के शुरुवाती आंकड़े आते हैं जाए फिर हो elections का result हो या कोई mis happening हो disaster हो तो उसमें changes आती ही आते हैं शुरुवाती आंकड़ों है changes आती ही आते हैं अब यहाँ शुरुवाती आंकड़े दिखा रहे थे कि spare parts इतने इतने के लगेंगे ठीक है सर? बलकुल जी और सर spare parts के बारे में ख़बर आई कि उनके prices 15% बढ़ गए हैं और 50% consumption भी बढ़ेगी B और C machine के लिए अब इस adjustment को कैसे करें? सर institute ने किया कि जो आपके पहले वाले estimate थे अगर आप उतनी quantity consume करने जा रहे हैं तब भी 15% कीमत जादा अदा करनी होगी बलकुल ठीक बात पर जै आप कहरें नहीं सर हमें तो 25% quantity भी और चाहिए वल्ली जैसे 100 के बजाए 125 unit चाहिए सर यह आपकी previous quantity है वो इतने पे आ रही है अब अगर आपको 25% quantity और खरीन नहीं है तो नए rate भी 25% add होगा तो इतनी चीज आ गई कई बच्चे ऐसे भी कर लेते हैं कई नहीं सर पहले हम ऐसे देखें न 40,000 की old quantity थी हमें अब 25% और खरीन नहीं है तो यह 50,000 हो गया मैं गए बेटा यह तो अभी old price पे है वो इनने सर पता है यह old price है अब 15% कीमते बढ़गी तो 50,000 वला आपको मिलेगा 57,500 जैसे मर्जी कर लीजे mathematically one and the same thing है अब उसमें एक चीज और बताई थी शुरुआती आंकडों में बदलाव यहां से भी आएगा 20% general increase in wage rate wage rate में 20% increase है यह सर अब आप wages में देखेंगे थोड़ा तो समझ पाएंगे कि यह किसको बढ़ा रहा है सर देखेंगे आपका wages का खर्चा यहां दिया हुआ indirect labor यह आप देख रहें indirect labor यहां दिया हुआ 2,00,000 रुपे बिलकुल सर देख रहा हम है 2,00,000 रुपे अब आप वो line पढ़ेंगे 20% general increase in wage rate तो सर यह देखिए solution में इस खर्चे को भी बढ़ा दिया गया है और यह खर्चा कर दिया गया है 2,40 interest कहता है capital outlet में finance cost होता है तो इसको हम excluded रखें cost में एक आदिस वाले में पुठी है जमिशन भी तुमने ही ले रखी है चलो, normally तो interest excluded ही है अब यह जो statement बनी हुए है सर इसमें क्या-क्या बच्चे को समझाना जुरूरी सर देखो, थोड़ा बहुत जहां-जहां कुछ division है वो तो समझाना पड़ेगा न अब जैसे बेटा depreciation है तो depreciation institute variable मान लेता जहतर तो यह variable charge में जाके आप देख लो, depreciation इसने as it is लिख दियोगी कुछ किया नहीं होगा सर लिख दी, सर तो यह कोई समझाने वाली बात नहीं मनी spare parts का final estimate जो भी है वो machine related expensive में लिख दिया गया होगा final estimate लिखा होगा, यह वाला नहीं जो वहाँ दिया होगा preliminary नही final, final sir, final, बिल्कुल और sir, अगला खर्चा है power यहाँ थोड़ा यह समझना है 4 lakh का बिजली का बिल है, 3 machine है sir, kilo watt rating है 3, 2, 3 3, 2, 3, 3, 2, 3 इस ratio में बांट दो sir, power machine expensive होता है यही ने power यह रहा sir, 4 lakh 3, 2, 3 में बांट दिया बिल्कुल सही बात है sir then sir, power के बाद अगर आप देखते हैं तो consumable stores हैं sir, इन में कोई estimate chain नहीं होगा, कुछ नहीं होगा as it is, machining expense में लिख दिया होगा देखना चाहते हैं, हाँ जी sir, देखना चाहते हैं दिया होगा sir, insurance of machinery, यहाँ थोड़ा सा हलका सा pause करेंगे, अराम से समझेंगे insurance of machinery जो होती है यह खर्चा हम बाणते आए हैं value machine में, कुट सा value based item जितनी महिंगी machine हो उतना जादा होदा insurance premium बन जाता है sir, अब यह 80,000 रुपे का insurance है value machine तो यहाँ दे नहीं रखी machine ABC की कहीं value दिख जाती तो क्या बात दी, sir नहीं sir वो तो कहीं नहीं दी हुई, sir फिर क्या मनने, sir कुछ ऐसा ढूंड़ो जो value के आसपास हो, sir देखो machine की जो depreciation होती है वो भी उसकी value के अनुसार ही लगी होती है तो अगर value machine नहीं दे रखी है तो insurance को बाढ़ने के लिए base, depreciation का बिलकुल सही रहेगा, तो आप यह देख सकते हैं यहाँ पर, यह राजी आपका insurance, यह राज सबसे top most standing charge deposition की ratio में बठा है तो यह थोड़ा सा फिर भी अच्छा point था then you are going towards the indirect labor indirect labor के लिए यहाँ direct labor arts दे रखें, उस ratio में बाढ़ दिया गया है, यह आप देख सकते हैं directly labor arts के ratio में then आपके पास अगला जो combine खर्चा हो, building का maintenance expense है sir, building का maintenance expense है तो area के according चले, area according fixed charge इसे माना जाएगा rent भी area के according foreman और attendant की salaries है, वो equal ही है हम फिर भी एक random check-in पे ज़रूर करेंगे, सर्फ 42,000 पर मंत है, 42,000 पर मंत को आप multiply कीजिए into 12 कीजिए 5,4,000 आपके पास हो जाता फिर आप चेक कीजिए कि 5,4,000 वहाँ है, बिल्कुल है sir, attendant का भी देख लेते है 12 into 12, 41 होता है sir ji 41,44 यहाँ है, equally बंटे हुए है, कुछ भी समझाने लाइक point नहीं है sir, main arts क्योंकि यह खर्चे तो शायद आपके तब भी ऐसी आ जाते है अगर arts गल्त भी आ जाते है फिर आप जब परार करोगे तो पकड़े जाओगे तो arts पे द्यान दीजिए और इस question में मेरा निख्याल की कुछ जारा बनता था, तो बिल्कुल normal सा question था तो इस question को यहीं खतम करते हैं जी अगला question अगली वीडियो में ओके जी बेटा